हिंद दोस्तों, नमस्कार। मैं Awaneesh Dubey अपने नेशन फर्स्ट चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम एक तुलनात्मक विश्लेषण करना चाहते हैं मोदी और राहुल जी के बीच। अब रही बात तो राहुल जी अभी कांग्रेस पार्टी के सांसद हैं, वो भी साउथ इंडिया से। राहुल जी को आज माफ़ी मांगनी पड़ी कोर्ट के अंदर। ये भी इसलिए मांगनी पड़ी कि उन्होंने मोदी जी को चौकीदार चोर है बोला, और उसमें भी एक चीज़ और प्लस कर दिया था कि कोर्ट ने ऐसा बोला। राहुल जी, आप तो खुद झूठ बोल ही रहे हैं, अब क्यों कोर्ट को भी उसमें घसीट रहे हैं? पहली तो शिकायत आपसे मुझे ये है। और दूसरी बात कि अब रही बात तो मोदी और आपकी तुलना तो ज़मीन और आसमान की तुलना करने के बराबर है, जो कभी भी एक नहीं हो सकते हैं। अब आपके कहाँ नानी भी प्रधानमंत्री देश की थी, नानी के पिताजी भी प्रधानमंत्री थे देश के, आपके पिताजी थे आपके कांग्रेस पार्टी के प्रधानमंत्री देश के अंदर लगभग लगभग साठ सालों बासठ सालों तक शासन किया आप लोगों ने। आपकी माताजी का नाम दुनिया की अमीर लोगों में से नाम आता है। और बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो आपके पास हैं जो मोदी जी के पास नहीं हैं। अब इसमें से जितनी भी खूबियां मैंने गिनवाई अभी तक, मोदी जी के पास कोई नहीं है। ना ही उनकी माताजी धनी लोगों की सूची में आती हैं और ना ही उनके परिवार से कोई सांसद है, ना विधायक है, ना एमपी एमएलए है, और ना ही ऐसे साधन है जिससे साबित होता है कि मोदी जी अगर चोर हैं तो उन्होंने अपने घर के अंदर ऐसी सुविधाएं पैदा की। मैंने आज तक जहां तक देखा है, उनके घर पे जब भी वो जाते हैं अपने माताजी से मिलने के लिए, तो वही पाँच सौ रुपये वाली कुर्सी जिस पे उनकी माताजी बैठी हुई दिखती हैं मुझे ज़्यादातर। और उनके भाई, मैं सुनता हूँ जहाँ तक कि किराने की दुकान है उनकी। बहुत ही कम इस देश के अंदर पॉलिटिशियन है जिनके परिवार वाले ऐसे जीते हैं। अभी कुछ दिन पहले उनकी भतीजी दिल्ली के अंदर उनका पर्स चोरी हो गया, कोई चोर छीन कर ले गया। पर्स मिल जाने तक किसी को नहीं पता था कि वो प्रधानमंत्री की भतीजी हैं। अब मैं पूछना चाहता हूं, जो भी इस वीडियो को देख रहा है, दोस्त हो मेरा, आप बताइए कि भारतीय राजनीति में कोई ऐसा राजनीतिक परिवार है क्या आपके देखने में? अगर होगा तो कृपया बताइएगा जरूर।
मैं उनके बारे में भी वीडियो ज़रूर बनाना चाहूँगा। और मैं जहाँ तक जानता हूँ कि देश के आज़ादी के बाद अगर लाल बहादुर शास्त्री जी के बाद कोई ईमानदार नेता मिला है देश को तो नरेंद्र भाई मोदी जी जैसा है। इसके अलावा होंगे ज़रूर, मुझे मालूम नहीं होगा, हो तो देश की किस्मत, हमारी किस्मत, हमारे आने वाले बच्चों की किस्मत, जिसका लाभ मिलेगा हम लोगों को। वरना गिनती बस उंगली पे की जा सकती है ऐसे लोग जो हो भी होंगे। और सबको सिर्फ और सिर्फ सत्ता का लालच है। और सत्ता क्यों चाहिए? देखिए, लालच इंसान के अंदर तभी पैदा होती है जब किसी चीज के लिए हवस होती है। कृपया ऐसे चीज़ों से दूर रहें। और राहुल जी, आप जो भी कोई बयान दें सोच समझ कर दीजिए। आप बयान तो दे देते हैं, लेकिन आपके कारण इस देश की गरिमा को ठेस पहुंचती है, जिसका लाभ हमारे पड़ोसी दुश्मन देश भी लेते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही आपने जो स्पीच दी थी उसको यूएन में पाकिस्तान ने ले जा कर के दिखाया कि ऐसा ऐसा वहाँ के सबसे पुरानी पार्टी के अध्यक्ष बोल रहे हैं। आप जब भी सर्जिकल स्ट्राइक होती है सेना के ऊपर सवाल उठाने लगते हैं। कोई ऐसा मुद्दा नहीं है जो देश के लिए हितकर ना हो, उसमें आप संलिप्त ना होते हों। चाहे वो जेएनयू में भारत तेरे टुकड़े कर लगाने वाले नारे जो भी वहाँ के छात्र हैं उनका साथ देना हो। ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं, मैं गिनवाना चाहूँ तो बहुत सारे हैं, लेकिन कृपया राहुल जी, आप भी देश की जनता के आदर्श हैं और उस गरिमा को आप बनाए रखिए। जय हिंद, जय भारत। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। जय हिंद।